हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम फोर्थ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper one के फुल थर्टी क्वेश्चन CDP के कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, which of the following is an example of the use of gross motor skills. निम्नलिखित में से कौन स्थूल मोटर कौशल के उपयोग का एक उदाहरण है? तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, एक पैर पर संतुलन, बैलेंसिंग ऑन वन फुट। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, development changes are a result of, विकास परिवर्तन का परिणाम है। तो आपका सेकंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, आनुवंशिक और पर्यावरणीय परिस्थितियों का अनूठा संयोजन, unique combination of genetic and environment circumstances. आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, the period from two years to six years is refer to as, दो वर्ष से छः वर्ष की अवधि को कहा जाता है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रारंभिक बचपन, अर्ली चाइल्डहुड। आपका fourth question assertion and reason वाला दिया गया था। तो आपका अभिकथन दिया गया था, शहरों में बच्चों का बहुत सारा खेल रियलिटी शो पर आधारित होता है जो वे देखते हैं। कारण दिया गया था, इन दोनों परिवार और साथियों के अलावा मीडिया बच्चों के समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा रहा है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following factors are considered important by पियाजे to facilitate learning. पियाजे द्वारा अधिगम को सुगम बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारक महत्वपूर्ण माने जाते हैं? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। शिक्षक की गतिशीलता, विविध सामग्रियों का प्रावधान, मध्य स्तरीय नवीन अनुभव प्रदान करना। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, किस अवस्था में बच्चे संसार के प्रति एक जीववादी दृष्टिकोण रखते हैं और मानते हैं पेड़ों और पौधों के साथ साथ चलते हुए बादलों और लुढ़कते पत्थरों के इरादे हो सकते हैं? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूर्व संचालन चरण, प्री ऑपरेशनल स्टेज। दोस्तों, ये हिंदी गूगल ट्रांसलेटेड होती है, इसीलिए हिंदी काफ़ी टफ होती है। तो मैं आपसे यही बोलूँगी कि इंग्लिश को एक बार ही ज़रूर पढ़ लिया करिए। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, language plays an important role in the cognitive development of children in the theory of. बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में भाषा एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, लेव वाइगोत्स्की।
आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, according to Vygotsky children learn by. Vygotsky के अनुसार बच्चे सीखते हैं, तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, साथियों के साथ बातचीत करके, इंटरेक्शन विद पीयर्स। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, in a child centred classroom children, बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे, तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, ज्ञान के निर्माण में सक्रिय रूप से लगे होते हैं। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following is a correctly matched pair, निम्नलिखित में से कौन, कौन सा सही सुमेलित युग्म है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, good boy good girl orientation, अच्छा होने से स्वीकृति मिलती है। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, in Howard Gardner's theory a person high on dash intelligence can recognise and be aware of the beauty of different species of flora and fauna. Howard Gardner के सिद्धांत में डैश बुद्धि पर उच्च व्यक्ति वनस्पतियां और जीवों की विभिन्न प्रजातियों की पहचान सकता है और उससे अवगत हो सकता है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रकृतिवादी। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 रिकमेंड्स, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की सिफारिश करती है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बहुभाषावाद, मल्टीलिंगुइज्म। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक यह धारणा रखता है कि लड़के अधिक बुद्धिमान हैं और जोखिम लेने वाले होते हैं और लड़कियां आज्ञाकारी और ईमानदार होती हैं और उनके अनुसार व्यवहार करती हैं। इसका एक उदाहरण है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, लिंग पूर्वाग्रह, जेंडर बायस। आपका fourteenth question assertion and reason वाला आया था। आपका अभिकथन दिया गया था, शिक्षकों को बच्चों का आकलन करने के लिए विभिन्न प्रकार के आकलन उपकरणों और तकनीकों का उपयोग करना चाहिए। कारण दिया गया था, कोई भी एकल मूल्यांकन उपकरण विकास के विभिन्न क्षेत्रों में बच्चों की प्रगति और सीखने के बारे में जानकारी प्रदान करने में सक्षम नहीं है। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following situations does not illustrate assessment for learning, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति सीखने के लिए आकलन को प्रदर्शित नहीं करती है? तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए छात्रों के, छात्रों के बीच लगातार तुलना की जाती है। Constant comparisons are made between the students to enhance performance. आप ये ध्यान जरूर दीजिएगा, पूछा क्या गया है, नहीं है या है।
क्योंकि इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और क्वेश्चन गलत कराते हैं। तो आप एक बारी अच्छे से पढ़िए और ध्यान दीजिए क्या पूछा गया है। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आया था, इंक्लूसिव एजुकेशन रिक्वायर, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता है। तो आपका सिक्सटीन्थ का पहला सही हो जाएगा, लचीला शिक्षा शास्त्र, फ्लेक्सिबल पेडागॉजीज। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following disability causes challenges in social communication, निम्नलिखित में से कौन सी विकलांगता सामाजिक संचार में चुनौतियों का कारण बनती है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, आत्म केंद्रित ऑटिज्म। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following help in inclusion of learners from disadvantages and deprived groups, निम्नलिखित में से कौन वंचित और वंचित समूहों के शिक्षार्थियों को शामिल करने में मदद करता है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, विविधता पर विचार, कंसिडरेशन ऑफ डाइवर्सिटी। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, provision of multiple modes of representation of content will help in inclusion of, सामग्री के प्रतिनिधित्व के कई तरीकों के प्रावधान से निम्नलिखित को शामिल करने में मदद मिलेगी। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। श्रवण बाधित छात्र, दृष्टिबाधित छात्र, सीखने की कठिनाई का सामना करने वाले छात्र, गतिमान कठिनाइयों का सामना करने वाले छात्र। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, which of the following is a correctly matched pair of appropriate accommodation strategies for inclusion of students which specified disability, निम्नलिखित में से कौन कौन सी विकलांगता निर्दिष्ट करने वाले छात्रों को शामिल करने के लिए उपयुक्त आवास रणनीतियों की एक सही सुमेलित जोड़ी है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, डिसकैलकुलिया, कैलकुलेटर का प्रावधान, डिसकैलकुलिया प्रोविज़न ऑफ कैलकुलेटर। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, in early grades which of the following approaches is preferable for teaching learning, प्रारंभिक कक्षाओं में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण बेहतर है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग। आपका twenty second question assertion and reason वाला दिया गया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, सीखने के लिए विद्यालय के सामाजिक जीवन में भागीदारी महत्वपूर्ण है। सीखना आपका कारण दिया गया था, सीखना प्राथमिक रूप से एक सामाजिक गतिविधि है। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और आर दोनों सत्य हैं और आर एक ही सही व्याख्या है।
आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन दिया गया था, teachers can make classroom activities meaningful by, शिक्षक कक्षा की गतिविधियों को सार्थक बना सकते हैं। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। उन्हें प्रामाणिक संदर्भ में स्थित करना, situate situating them in authentic context. आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, which of the following pedagogical practices are does not contribute positively in teaching learning process. निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षणिक पद्धतियाँ शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सकारात्मक योगदान नहीं देती हैं? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, कठोर परीक्षा केंद्रित शिक्षण रणनीतियाँ, rigid exam centred teaching strategies. आपका twenty fifth question assertion and reason वाला आया था। आपका अभिकथन दिया गया था, एक शिक्षक को पढ़ाए जाने वाले विषय वस्तु को छात्रों को छात्रों के दैनिक जीवन के अनुभवों से जोड़ना चाहिए। कारण दिया गया था, बच्चे जीवन के बहुमूल्य अनुभवों के साथ विद्यालय जाते हैं, विद्यालय आते हैं, जिन पर शिक्षकों को ध्यान देने की आवश्यकता होती है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following helps learners evaluate their own learning and check their understanding. निम्नलिखित में से कौन शिक्षार्थियों को अपने स्वयं के सीखने का मूल्यांकन करने और उनकी समझ की जांच करने में मदद करता है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मेटाकॉग्निशन। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, मिसकंसेप्शन अमंग चिल्ड्रन आर, बच्चों में होती हैं भ्रांतियाँ। तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, प्राकृतिक। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, एक छात्र जो सीखी हुई असहायता का अनुभव कर रहा है की संभावना है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, सीखने की गतिविधियों से पीछे हटना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन आंतरिक प्रेरणा का उदाहरण है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, रुचि के कारण एक नई भाषा सीखना, learning a new language out of interest. आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, which of the following is an environmental factor which impact learning. निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरणीय कारक है जो सीखने को प्रभावित करता है? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, स्कूल। तो दोस्तों आज हम लोगों ने फोर्थ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस CDP के कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching the video.